हेलो एवरीवन, मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेबी अंडरवियर की कटिंग एंड स्टिचिंग, जिसके लिए मैंने फैब्रिक लिया हुआ है। आप सभी की रिक्वेस्ट थी कि आप फैब्रिक को कैसे फोर फोल्ड करते हैं ये भी बताइए। तो अभी मैंने सिंगल लिया हुआ है, कपड़े को पूरा खोल कर रखा हुआ है। अब मैं इसे डबल फोल्ड करूँगी। डबल फोल्ड कैसे करना है आपको, इस तरीके से उठाते हुए हम डबल फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरीके से मैं एक और फोल्ड कर दूँगी। अब ये कपड़ा हमारा जो है फोर फोल्डेड है, ठीक है। मैं इसमें ड्राफ्टिंग करने वाली हूँ, वो सभी होगी हमारी अठारह हिप के हिसाब से, यानी कि हिप एटीन है उसी के हिसाब से मैं ऑल ओवर मार्किंग करने वाली हूँ। तो अब आप देख सकते हैं कपड़े की फोल्डेड साइड कौन सी है, ये वाली, ठीक है। ये कपड़े की फोल्डेड साइड है और ये कपड़े की ओपन साइड, क्योंकि ये खुली है। सबसे पहले हमारा ये लंबाई वाला पोर्शन है, हम यहाँ लेंगे लंबाई। जो भी हिप है उसका तीन से भाग दे दीजिए, यानी कि डिवाइड कर दीजिए। मेरा हिप है एटीन, तो मैं एटीन को तीन से डिवाइड करूँगी तो मेरा आएगा सिक्स इंचेस, ठीक है। ये सिक्स पर मैंने मार्क किया, प्लस इसमें आपको टू इंचेस करना है, तो मैं टू इंच प्लस करूँगी तो मेरा कपड़ा एग्जैक्ट उतना ही है, ओके। अब चौड़ाई के लिए जो भी हमारा हिप होता है उसको हमें फोर से डिवाइड करना होता है। तो हमारा हिप 18 है, 18 को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा 4.5 इंचेस। तो हमें कुल फैब्रिक कितना चाहिए, 4.5, लेकिन इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमें उसमें प्लस वन करना है। और अगर आपको चाहिए कि नहीं बेबी को थोड़ा सा और लूजनेस के हिसाब से चाहिए तो आप सिक्स भी ले सकते हैं, लेकिन मैं डेढ़ इंच लूजिंग ले रही हूँ, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही, तो मैंने यहाँ निशान लगा दिया है। अब अब आप देख सकते हैं ये कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है क्योंकि चौड़ाई के लिए हमने एग्जैक्ट कपड़ा ले लिया है। अब मैं इसकी मार्किंग कर कर कटिंग कर दूँगी। ये मैंने कटिंग कर दिया। हमारी लंबाई जो है एट इंच है, हमें एट का आधा निकालना है, यानी कि फोर पर एक लाइन ड्रॉ करनी है। सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें यहाँ शेप लगाना है। अब हमें हिप का बारहवां हिस्सा यानी कि जो भी हिप है उसको आपको ट्वेल्व से डिवाइड करना है। हमारे केस में हिप 18 है, हम उसे 12 से डिवाइड करेंगे। 18 हिप को 12 से डिवाइड करने पर हमारा आएगा 1.5, ठीक है। तो एक मार्क तो मैं ये 1.5 पे कर देती हूँ। उसके बाद हमें इसमें प्लस वन करना है, तो मैं एक इंच और एक्स्ट्रा निशान लगा दूँगी इस तरीके से। अब उसके बाद में इस निशान से और इस निशान को मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। देखिए इसको और ये जो हमारा निशान है एक इंच प्लस वाला, इसको मिलाकर देखिए मैंने मार्कर से निशान लगा दिया है। ये हमारा जो हमने हाफ किया वो वाला निशान था, क्योंकि इस पे निशान क्लियर नजर नहीं आ रहे थे। मैंने कपड़े को उल्टी साइड लिया है इसीलिए।
अब आपको हमने जो लाइन ड्रॉ की है, इसका हाफ़ निकाल लेना है। देखिए, हाफ़ निकाल कर मैंने इंच टेप रखी है और उसके बाद आधा इंच पर आपको निशान लगाना है। देखिए, इंच टेप को मैंने इस लाइन के सेंटर में ही रखा हुआ है। उसके बाद मैं पौन इंच पर भी एक निशान लगाऊँगी। देखिए, मैंने दो डॉट लगा दिए हैं, एक हाफ़ इंच पर, एक पौन इंच पर। ये देखिए, ये जो निशान है हमारी शेप के लिए है फ्रंट और बैक के, अंडरवियर के। तो देखिए, फ्रंट में जो गोलाई होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है और बैक में थोड़ी कम होती है, तो उसी के अकॉर्डिंग है। तो इस तरीके से मैं शेप दे दूँगी। सेम इसी तरीके से आपको भी शेप दे देना है, इजीली हो जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से इस निशान पर ड्रॉ करते हुए हम वापस यहीं पर मिला देंगे। मिलाना हमें एक ही जगह ताकि जॉइन करने में प्रॉब्लम ना हो। अब आपको कमर की तरफ से हाफ इंच पर एक निशान लगाना है। ध्यान रखना है सारी मार्किंग हमारी ओपन साइड होगी, फोल्डेड साइड नहीं होगी। अब यहाँ से यहाँ हम तिरछा मिला देंगे इसे इस तरीके से। अब देखिए हमारी ऑल ओवर मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। सो इस तरीके से देखिए मैं कटिंग करती जाऊंगी। ये तिरछा हमने कटिंग कर दिया है। अब इसके बाद सबसे पहले आपको सेंटर वाले निशान पर से निकालना है, क्योंकि ये तो निशान हमने गाइडलाइन के लिए लगाया था जो तिरछा था, और एक और जो निशान है उसके लिए हम एक पार्ट को निकालेंगे, क्योंकि एक जो निशान है हमें सबसे ज़्यादा गोलाई हमारे फ्रंट में चाहिए, तो हमने बैक का पार्ट निकाल कर अलग रख दिया है। और हम ये जो छटाई है सिर्फ फ्रंट के पार्ट में ही करेंगे। जो ज़्यादा वाला हमने पौन इंच पर निशान लगाया था वो गोलाई फ्रंट में ही दी है हमने। तो देखिए इस तरीके से कटिंग हो चुकी है। अब स्टिचिंग करना है तो दोनों फैब्रिक के राइट साइड को हम अंदर की तरफ रखेंगे, यानी कि सीधी साइड अंदर, और यहाँ एक मार्किंग कर दी है मैंने सीधी, आधा इंच की गैप पर हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब सिलाई लगाने के बाद में ये देखिए इसे हम इस तरीके से कर देंगे। उसके बाद दोनों तरफ इसे शेप आपको नज़र आएंगे सिलाई लगाने के बाद में। तो अब हम इसे फोल्ड करना है। मैं फोल्ड करने के लिए इसी फैब्रिक को लूँगी, मैंने उसी के अकॉर्डिंग आपको मेजरमेंट बताया है। तो डबल फोल्ड इस तरीके से हम कर देंगे। सो, इसी तरीके से फोल्ड करते हुए मैं सिलाई लगा दूंगी। आप चाहे तो यहाँ पाइपिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम डबल फोल्ड इजीली कर सकते हैं और उसमें कुछ सल वगैरह भी नहीं आएंगे। तो इसी तरीके से आपको दो बार घुमाते हुए इसे आसानी से फोल्ड हो जाएगा। ये इसी तरीके से फोल्ड कर देना है। तो मैं एक और साइड भी इसी तरीके से सेम इसी प्रोसेस में फोल्ड कर दूंगी। तो देखिए मैंने दोनों तरफ फोल्ड कर दिया है और ये राइट साइड से कुछ इस तरीके से फिनिशिंग से नज़र आएगा, आप देख सकते हैं। अब उसके बाद में राइट साइड वापस अंदर की तरफ रखते हुए हम एक तरफ सिलाई लगाएंगे। ध्यान रखना है, मैं सिर्फ एक तरफ सिलाई लगाने के लिए कह रही हूँ, दोनों तरफ नहीं लगाना है, सिर्फ एक साइड लगाइए। तो मैं इस तरफ एक तरफ सिलाई लगाकर आपको दिखाती हूँ इस तरीके से। नॉर्मली मैंने एक सिलाई लगा दी है। उसके बाद में सिलाई लगाने के बाद ऊपर का जो कमर वाला हिस्सा है वहाँ पर हम नॉर्मल सिर्फ एक फोल्ड कर रहे हैं, बिल्कुल कम कम कपड़ा लेते हुए एक फोल्ड कर कर मशीन लगाते जा रहे हैं। दो फोल्ड में नहीं कर रही हूँ, सिर्फ एक फोल्ड कर रही हूँ। इस जगह हमारा लास्टिक लगता है तो जो पट्टी हम ओटेंगे उसको सबसे पहले हमें एक फोल्ड करना होगा।
तो उससे हमारा फोल्डिंग में आसानी हो जाती है। अब इस तरीके से आधे इंच का गैप देते हुए हमें इस तरीके से मशीन लगाना है और ध्यान रखना है, अब मशीन हमने जो सिलाई नज़र आ रही है ना उसी पे लगाना है, क्योंकि यहाँ पर हमारा लास्टिक लगेगा तो थोड़ा सा हमें गैप छोड़ना है। तो देखिए जहाँ पर सिलाई लगी हुई है ये गाइडलाइन रखकर आप उसी जगह मशीन लगाते जाइए, बहुत सरल तरीका है। और इस तरीके से करने पर आपके सल भी नहीं आते। कई बार लास्टिक की जगह जब लोग टर्न करते तो सल आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा, आप सिर्फ इसी मेथड से करिएगा। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब सिलाई लगाने के बाद इसे उल्टा कर कर जो एक साइड हमने छोड़ी थी, जिधर हमने सिलाई नहीं लगाई थी, उस तरफ भी हम सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब सिलाई लगाने के बाद देख सकते हैं आप ये दोनों तरफ से कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब मैं इसे आपको सीधा कर कर दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरी ऑल ओवर ये अंडरवियर बनकर रेडी है, सिर्फ इसमें इलास्टिक लगाना है। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.